हेलो फ्रेंड्स, मैं सनस्टार एस्ट्रो से Gourmieet Singgh आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग विषय आपके सामने लेके आया हूं। विषय है marriage. ज़िंदगी में होनी तो एक बार होती है, पर एवर लास्टिंग इम्पैक्ट रहता है उसको। तो जन्मपत्री में हम marriage को किस तरह से देखेंगे डिसीज़न लेने से पहले एस्ट्रोलॉजर के नज़रिए से, वो आपके साथ आज मैं साझा करना चाहता हूँ, शेयर करना चाहता हूँ। आइए चलते हैं horoscope की तरफ। Horoscope में marriage के लिए हम सातवां भाव सबसे पहले देखते हैं। सातवें भाव में जो भी प्लेनेट बैठे होते हैं वो marriage को बहुत इम्पैक्ट करते हैं। जुपिटर का बैठा होना बहुत अच्छा बात दिखाता है, मतलब ये भी दिखाता है कि marriage स्टेबल रहेगी, पति या पत्नी निष्ठावान रहेंगे। यहाँ पे बैठा मरकरी वो अपनी बीवी को छोड़ के दूसरे की बीवी की तरफ ध्यान ज़्यादा देखना बताता है। और तीसरा शुक्र यहाँ पे अगर बैठा हो तो वो थोड़ा सेक्सुअल डिज़ायर की तरफ इंडिकेशन देता है। इसके अलावा हम सेवन्थ लॉर्ड की भी बात कर सकते हैं। सेवन्थ लॉर्ड हमारे जन्मपत्री में कहाँ पोजीशनड है। अगर seventh lord six eight twelfth position में है तो वो marriage के लिए अच्छा नहीं माना जाता। सेवन्थ लॉर्ड अगर कई बार इलेवेंथ हाउस में होता है तो वो मल्टीपल रिलेशन की तरफ भी इशारा करता है। तो सेवन्थ लॉर्ड को भी देखना जन्मपत्री में बहुत ज़रूरी होता है। अगला होता है जी हमारा सेवन्थ नक्षत्र, सेवन्थ लॉर्ड का नक्षत्र लॉर्ड। तो सेवन्थ लॉर्ड का नक्षत्र लॉर्ड भी अगर सिक्स एट ट्वेल्व भाव को इंडिकेट कर रहा है तो वो भी marriage के लिए अच्छा नहीं है। सेवन्थ लॉर्ड आपका टू और इलेवन हाउसेस को इंडिकेट कर रहा है, it means कि वो पैसे वाले घर की लड़की या लड़का होगा। तो सेवन्थ लॉर्ड भी हमारा बहुत कुछ इंडिकेशन देता है शादी के लिए। अगला है जी सेवन्थ हाउस का नक्षत्र लॉर्ड। इस सेवन्थ हाउस का नक्षत्र लॉर्ड भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इसकी पोजीशन भी देखना बहुत ही ज़रूरी है, ये कहाँ प्लेस्ड है। अगला पॉइंट देखते हैं जी हम, ये सारी चा, चारों बातें जो हमने अभी डिस्कस की है इसको चंद्रमा से भी देखो, क्योंकि चंद्रमा भी हमारे लगन समान एक लगन है। तो वहां पे भी देखो सेवन्थ लॉर्ड सेवन्थ हाउस की क्या पोजीशन है। अगर वेल पोजीशनड है तो वो अच्छी शादी की तरफ इशारा कर रहा है। फिर यही सारी बातें हमें डी नाइन चार्ट में भी जाके देखनी है। डी नाइन चार्ट का लगना लॉर्ड हमें लड़की का स्वभाव बताता है, लड़की किस स्वभाव की होगी। वहां पे भी हमें सेवन्थ हाउस सेवन्थ लॉर्ड ये देखना बहुत जरूरी है। कहीं मेलेफिक इम्पैक्ट तो नहीं आ रहा कहीं सेवन्थ हाउस पे। शादी के लिए उस मेलेफिक इम्पैक्ट का होना बहुत ही बुरा माना गया। सो ये चीज़ भी डी नाइन में चार्ट में भी जाके हमें चेक करनी है। अगला पॉइंट है जी दारा कारक। ये दारा कारक जैमिनी Astrology में यूज होता है। ये सेवन्थ डिग्री में जो सबसे कम डिग्री का प्लेनेट होता है उसे दारा कारक कहते हैं जैमिनी में। उसकी भी पोजीशन जैमिनी उस चार्ट में देखनी बहुत जरूरी होती है कि वो शुभ ग्रह के साथ युति कर रहा है या शुभ ग्रह उसको देख रहे हैं या वो किसी बुरे घर में तो नहीं गया हुआ। तो दारा कारक की पोजीशन देखनी भी बहुत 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 ज़रूरी है।
अगला पॉइंट है जी हमारा चंद्र पोजीशन और अष्टक वर्ग। चंद्रमा खुद की पहले पोजीशन देखो, चंद्रमा बहुत ज़्यादा अगर मतलब मेलेफिक होगा या चंद्रमा किसी बुरी जगह पे होगा तो वो स्टेबल मैरिज की तरफ इशारा नहीं करता, क्योंकि चंद्रमा हमारा मन है। अगर हमारा मन ही स्टेबल नहीं है तो मैरिज के सुख हम कहाँ से प्राप्त कर पाएंगे। और चंद्रमा का अष्टक वर्ग में भी देखो कि चंद्रमा जिस जगह बैठा हुआ है वो कितने बिंदु लेके बैठा हुआ है और चंद्रमा के सर्वाष्टक में उस घर में कितने बिंदु हैं। तीस या तीस से ऊपर बिंदु हैं अगर सर्वाष्टक में चंद्रमा के, तो वो स्टेबिलिटी की तरफ इशारा करता है। चंद्रमा के खुद के पाँच या पाँच से ऊपर बिंदु हैं, वो भी एक बहुत अच्छी इंडिकेशन देता है। अगर चंद्रमा के बीस या बीस से भी कम बिंदु हैं, वो लड़ाई झगड़े की नौबत तक दिखा सकता है। तो चंद्रमा का भी देखना हमारे को बहुत ज़रूरी होता है। इसी तरह के ये बात शुक्र के साथ भी देखी जाएगी। शुक्र चाहे लड़के के लिए कारक होता है, लेकिन सुखों का कारक शुक्र लड़का लड़की दोनों के लिए है। तो शुक्र भी अगर अच्छी पोजीशन में बैठा हुआ है तो वो एक स्टेबल मैरिज की तरफ इशारा करता है। शुक्र को भी अष्टक वर्ग में देखा जाएगा कि वो कितना बलवान होकर बैठा हुआ है, सर्वाष्टक में कितने बिंदु लेके बैठा हुआ है जिस घर में वो बैठा हुआ है। इसके अलावा हम उपपद कुंडली भी देखते हैं, ये जैमिनी Astrology के ट्वेल्थ हाउस से रिलेटेड होती है। उपपद कुंडली से भी हमें शादी के सुख और दुखों का बहुत कुछ पता चलता है। इसके अलावा जो और चीज़ देखने वाली होती हैं वो दो या तीन और बची हैं, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। कुंडली का सातवां, आठवां और बारहवां भाव। सातवां, आठवें और बारहवें भाव में मेलेफिक इम्पैक्ट कम से कम होना चाहिए। आठवां भाव हमारे शादी के मंगले मंगल्य जीवन को दिखाता है और फीमेल के चार्ट में twelfth house house of bad pleasure है, जो कि आज के मॉडर्न कॉन्टेस्ट में बहुत बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर ट्वेल्थ हाउस में भी कोई मेलेफिक इम्पैक्ट है तो वो भी शादी के लिए एक बुरी इंडिकेशन देता है। लगना पावर नेक्स्ट पॉइंट है जी, लगन अगर आपका बहुत ज़्यादा बलवान है, ये भी शादी के लिए थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, क्योंकि लगन आपकी कई बार लगन बलवान लगन है ना, वो ईगो भर देता है इंसान में। खासकर यहाँ पे अगर फायरी फायरी साइन पढ़ रहे हो वन फाइव नाइन राशि के, और सूर्य मंगल कहीं बैठ गए वहाँ पर, वो तो समझ लो सोने पे सुहागा। उस व्यक्ति के ईगोस्टिक होने की बहुत बड़ी संभावना होती है। समटाइम्स पावरफुल जुपिटर भी यहाँ ईगो भर देता है इंसान में। तो शादी के फाइनल डिसीजन से आने से पहले ये कुछ मैंने महत्वपूर्ण बिंदु आपके साथ शेयर किए, इनको देखना बहुत ज़रूरी होता है शादी की सफलता के लिए। थैंक्स फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks, thanks again.